नमस्कार यार, यह historical movie सीरीज़ की तीसरी और आखिरी वीडियो है। यदि आपने पहली दो वीडियो नहीं देखी है तो आप उसे ज़रूर देखें, उसमें भी कई ज़बरदस्त फिल्मों के बारे में मैंने बताया है। आज जो नौ फिल्मों के बारे में मैं बताऊंगा उस सभी की रेटिंग आठ से ज़्यादा है, तो आप समझ सकते हैं सभी फिल्म कितनी कमाल की होने वाली है। यदि एक फिल्म को छोड़ दें तो बाकी सारी फिल्मों में जो बहादुरी आपको नजर आएगी वो आपको झकझोर कर रख देगी। इस सभी की बहादुरी को देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाने वाले हैं। और टॉप थ्री पर जो मूवी है वो तो अलग ही लेवल की मूवी है, उसकी रेटिंग नौ से भी ज़्यादा है। बस दुख की बात यह है कि उसमें से कोई भी फिल्म Bollywood की नहीं है। तो बिना देरी किए शुरू करते हैं आज की नौ फिल्मों की काउंटडाउन जो I am D B rating के अनुसार है। नाइन नंबर पर जो फिल्म है वो शायद आपने देखी होगी, यदि नहीं देखी है तो इस फिल्म को ज़रूर देखें। इस फिल्म का डायलॉग्स और सॉन्ग्स काफ़ी कमाल का है। फिल्म का नाम है मुगल ए आज़म। यह फिल्म देखी हो या नहीं देखी हो, किस चीज़ पर बनी है वो तो आपको पता ही होगा। सलीम और कनीज़ अनारकली की यह लव स्टोरी है। सलीम जो उस वक्त के राजा अकबर के बेटे थे। 8.1 रेटिंग के साथ 1960 में आई यह फिल्म लगभग तीन घंटे की है। एट नंबर पर जो मूवी है उसका नाम है फरजंड। यह फिल्म एक महान योद्धा कोंडाजी फरजंड की कहानी दिखाती है। जब आदिल शाह अपने 2500 सैनिक के साथ पन्हाला फोर्ट पर आक्रमण कर देते हैं 1673 में, तब फरजंड साहब अपने छोटे से ग्रुप मतलब 60 सैनिकों के साथ मात्र साढ़े तीन घंटे में पन्हाला फोर्ट पर विजय प्राप्त कर लेते हैं। तो ये काफ़ी ज़बरदस्त फिल्म है, इस फिल्म को आप ज़रूर देखें। 8.3 रेटिंग के साथ 2018 में आई यह फिल्म लगभग सवा दो घंटे की है। सेवन नंबर पर जो मूवी है उसका नाम है शेर शिवराज। छत्रपति शिवाजी महाराज के कई बहादुरी के किस्से और कई ज़बरदस्त युद्ध नीति में से एक था अफजल खान को हराना। जब दूसरे देशों के लोगों की सोच ये थी कि मारो या फिर मरो, उस समय हिंदुस्तान ये सोचता था कि जियो और जीने दो। उसमें हम बहुत सारे तरीक़ों से और बहुत सारे छोटे-छोटे ग्रुपों से गुलाम बनते आ रहे थे। तब आए छत्रपति शिवाजी महाराज, जिसने उनको उनके ही तरीके से हराया। तो ये फिल्म काफ़ी ज़बरदस्त है। 8.3 रेटिंग के साथ 2022 में आई यह फिल्म लगभग ढाई घंटे की है। सिक्स और फाइव नंबर पर जो मूवी है वो एक ही सीरीज़ का है जिसका नाम है चार साहिबजादे। सिक्स नंबर पर जो मूवी है उसका नाम है चार साहिबजादे राइज ऑफ अ बंदा सिंह बहादुर। ये सिख हिस्ट्री की बहादुरी की कहानी दिखाती है। सिरहिंद के गवर्नर पंजाब को जब पूरी तरीके से बर्बाद कर रहे थे और जिन्होंने गुरु गोविंद सिंह जी के चार बेटे को मारा था, उसका बदला किस तरीके से लिया जाता है वो चार साहिबजादे के दूसरे पार्ट में दिखाया जाता है। और पहले पार्ट में ये दिखाया जाता है कि उनके बेटों ने समाज के लिए, वहाँ के लोगों के लिए अपनी ज़िंदगी को कुर्बान कर दिया। तो ये दोनों फिल्म काफ़ी ज़बरदस्त हैं। ये एक एनिमेटेड मूवी है। इसकी पहली फिल्म 2014 में आई है जो सवा दो घंटे की है और दूसरी फिल्म भी सवा दो घंटे की है 8.4 रेटिंग के साथ, यह 2016 में आई है।
फोर नंबर पर जो मूवी है उसका नाम है पावन खिंड। 1660 में जब बीजापुर के सुल्तान ने छत्रपति शिवाजी महाराज को पन्हाला फोर्ट में गिरफ्तार कर लिया था, यानी कि बंदी बना लिया था, तब वहाँ के ज़बरदस्त कमांडर जो शिवाजी महाराज के थे राजाजी राव, उन्होंने किस बहादुरी से उनकी जान बचाई, उनको उस फोर्ट से बाहर निकाला, उन्हीं की कहानी पर बेस्ड ये फिल्म 8.6 रेटिंग के साथ 2022 में आई यह फिल्म लगभग ढाई घंटे की है। थ्री नंबर पर जो मूवी है उसका नाम है वीर हमीरजी सोमनाथ नी संकटे। फिफ्टीन सेंचुरी में गुजराती मुस्लिम रूलर्स ने जब सोमनाथ को लूटना चाहा तब एक छोटे से ग्रुप के साथ हमीरजी गोविंद ने उनको धूल चटा दिया। ये भी काफ़ी बैड एस मूवी है, इस फिल्म को भी आप जरूर देखें। 8.8 रेटिंग के साथ 2012 में आई यह फिल्म लगभग ढाई घंटे की है। दो नंबर पर जो मूवी है उसका नाम है सर सेनापति हम्बीराव। यह फिल्म भी छत्रपति शिवाजी महाराज के एक कमांडर पर बेस्ड है जिसका नाम था हंसाजी मोहिते, जिनकी बहादुरी की वजह से इनका नाम हम्बीराव पड़ा था, तो उसी के नाम पर यह फिल्म है। ये फिल्म काफ़ी ज़बरदस्त है और मैं रिकमेंड करूंगा कि इस फिल्म को आप ज़रूर देखें। 9.2 रेटिंग के साथ 2022 में यह फिल्म लगभग पौने तीन घंटे की है। और नंबर वन पर जो मूवी है वो फीमेल फाइटर पर बेस्ड है, नाम है motherhood the journey of Mata Sahib Kaur. यह फिल्म माता साहिब कौर जी की लाइफ जर्नी पर बेस्ड है, जिनको मदर ऑफ खालसा भी कहा जाता है, strongest female leader of seventeen eighteenth century. तो ये भी फिल्म काफ़ी ज़बरदस्त है। मेल फाइटर तो आपने बहुत देखा होगा, फीमेल फाइटर भी यदि आप देखना चाहते हैं तो ये फिल्म काफ़ी ज़बरदस्त है। 9.3 रेटिंग के साथ 2022 में आई यह फिल्म लगभग पौने दो घंटे की है। तो यही थी आज की नाइन historical movie की काउंटडाउन। इसमें सबसे ज़बरदस्त मूवी आपको कौन सी लगी उसके बारे में comment में ज़रूर बताएं। यदि आप किसी दूसरे तरीके के मूवी लिस्ट के बारे में जानना चाहते हैं तो उसके बारे में भी comment में बताएं। किसी अच्छी मूवी, वेब सीरीज़ या डॉक्यूमेंट्री का एक्सप्लेनेशन चाहते हैं तो उसके बारे में भी comment में ज़रूर बताएं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। ख्याल रखिए आप सब अपना।